गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आइए आज हमारा जो रेस्ट पार्ट है एनिमल किंगडम का, मतलब कि आज हम last lecture animal kingdom chapter का पढ़ रहे हैं, ये हमारा आज कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आइए, हमने पिछला क्लास में आपको पेसिस के बारे में भी पढ़ा चुका था, साइक्लोस्टोमाटा के बारे में बता चुका था आपको पिछले क्लास में, Ostrichthyes के बारे में भी थोड़ा बहुत बता दिया था, है ना। जो चीज़ें रह गई थी कुछ चीज़ें, वो चीज़ें आज हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम टेट्रापोडा में आ जाएंगे, ठीक है। साइक्लोस्टोमाटा में मैंने सारी चीज़ बता दी, एक चीज़ आपको नहीं बताई थी, सर्कुलेशन जो होता है उसमें कैसा क्लोज टाइप का होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम अगर Chondrichthyes की बात करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, Chondrichthyes की अगर हम बात करें तो इस केस में mouth located ventrally, ventrally present होगा, जैसे हमारा ये वेंट्रली है और ये वाला डोर्सली है, बैक साइड, है ना, तो वेंट्रली माउथ प्रेजेंट होगा। अरे जॉ वेरी पावरफुल, जॉ कैसा होगा, बहुत पावरफुल होगा, है ना। एंड प्रीडेशियस, प्रीडेशियस का मतलब क्या होता है कि मतलब ये प्रीडेशन करने में, प्रे करने में, शिकार करने में, है ना, माहिर होगा। नेक्स्ट हार्ट जो होगा वो टू चैम्बर्ड का होगा। क्या, जैसे कि मैं मान लीजिए ये हार्ट एक ड्रॉ किया हूँ, इसमें मैंने चैम्बर ड्रॉ किया हुआ है, ये जो है एक इसको ऑरिकल बोलते हैं, ऑरिकल, और दूसरा जो होगा ये वेंट्रिकल, ठीक है, ऑरिकल एंड वेंट्रिकल, ठीक है। तो क्या बोला, हार्ट दो चैम्बर्ड होगा, एक होगा ऑरिकल और दूसरा होगा वेंट्रिकल, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग देखते हैं कि some have electric organ. What is electric organ? Electric organ का क्या मतलब है? बिजली, बिजली वाला तार होगा क्या? नहीं, इलेक्ट्रिक ऑर्गन का मतलब ये है कि जब वो तेजी से स्विंग करता है या फिर डिफेंस करता है या फिर अपने आप को, है ना, बचाता है या फिर कम्युनिकेशन करता है, मेटिंग करता है, उस वक्त जो है ना उसके ऑर्गन्स क्या इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करते हैं, क्रिएट करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। इसीलिए उस ऑर्ग-, उसके, उसके कुछ ऑर्गन जो होते हैं उसको हम लोग इलेक्ट्रिक ऑर्गन बोलते हैं। ये कुछ में हमें देखने को मिलता है। एग्जाम्पल वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आ चुका है, कई एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि which of the following have electric organ, तो आपको ये चीज याद रखना होगा, कौन सा, टॉर्पेडो, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें कि some have poisonous stings. Poisonous stings का मतलब ये होता है कि जिसके पूंछ वाले जो, अ, पूंछ होता है उसके लास्ट में क्या होता है, कांटा प्रेजेंट होता है, समझे, स्पाइनी होता है उसका पीछे वाला पार्ट। वो किसी एनिमल को अगर डंग मार दे, ऊ, काफी पॉइजनस होता है ना, बहुत ज्यादा मतलब पेन when होना शुरू हो जाता है, ऐसा लगता है, है ना। तो वो जो गांव देहात में जो रहते हैं तो उसको वो मछलियाँ कभी-कभी, है ना, छोटी सी पप्पियाँ ले लेती है, तो लोगों को पता चल जाता है ओ भाई, है ना।
तो क्या हो गया कि सम है पॉइजनस स्टिंग, उस, उसका एग्जांपल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ट्रैगॉन। ट्रैगॉन आप लोग देखे भी होंगे गांव में, ट्रैगॉन लाल टाइप की मछली होती है ये। अब पोइकिलोथर्मस की अगर हम बात करें, पोइकिलोथर्मस की, तो पोइकिलोथर्मस में ये चीज़ देखिएगा, पोइकिलोथर्मस का मतलब होता है कि कोल्ड ब्लडेड, कोल्ड ब्लडेड। तो Chondrichtyes में आने वाले ऑर्गेनिज्म कैसे होंगे? पोइकिलोथर्मस होंगे, मतलब कोल्ड ब्लडेड होंगे। यूनिसेक्सुअल की अगर हम बा-, इसकी सेक्स की बात करें तो ये यूनिसेक्सुअल होंगे, मतलब sex are separated, internal fertilization होगा, many of the viviparous important. और जो कि हमारा ऑस्ट्रिच था वो मोस्टली कैसा था? ओवीपेरस था, और ये कैसे होंगे? विविपेरस होंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल में आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं, अभी जो इसमें ज़्यादा टफ हो जाएगा आपको एग्जाम्पल याद रखना, तो इसीलिए मैंने सबके लिए अपना ट्रिक बनाया हुआ है, खुद से बहुत मेहनत से मैंने ट्रिक बनाया है, इसीलिए मुझे उम्मीद है कि आप ट्रिक के थ्रू आप याद रखेंगे प्लीज़। नेक्स्ट आइए हम देखते हैं एग्जाम्पल। मैंने एग्जाम्पल लिखा चंदा, चंदा मान लो किसी लड़की का नाम है, मैंने बोला चंदा स्कॉर्पियो कार तुम्हारा है। क्या बोला? चंदा स्कॉर्पियो कार तेरा है, मैंने गिफ्ट कर दिया है ना, जो कि नहीं करूंगा। देखिए चंदा स्कॉर्पियो कार तेरा है ना, तो चंदा मतलब Chondrichthyes, मतलब एग्जाम्पल्स हम किसके पढ़ रहे हैं? Chondrichthyes के, इसीलिए मैंने बोला चंदा मतलब Chondrichthyes। अब उसके एग्जाम्पल में आ जाते हैं, स्कॉर्पियो के एस से क्या हो जाएगा? स्कोलियोडॉन, और पी कैपिटल मैंने बना रखा है पीओ, पी से क्या हो जाएगा? प्रिस्टिस, और उसके बाद कार, सी से क्या हो जाएगा बोलिए? कार्कराडॉन, फिर उसके बाद क्या है? तेरा है, टी, टी से क्या हो जाएगा? ट्रैगॉन। है ना इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल याद करने का अच्छा तरीका। मैंने क्या बोला? चंदा स्कॉर्पियो कार तेरा है, है ना, चंदा ची पे इससे Chondrichthyes, एस से स्कॉर्पियो और पी से प्रिस्टिस और सी से क्या करकैरा और उसके बाद टी से ट्रैगॉन। तो करचारा की अगर हम बात करें, ट्रैगन की बात करें, प्रिस्टिस की बात करें, स्कॉर्पियो, स्कॉलियोलोडन की बात करें, ये चार एग्जाम्पल हैं। किसके एग्जाम्पल हैं? तो Chondrichthyes के। तो एक ही जुमला आपको याद रखना है एग्जाम्पल याद रखने के लिए, चंदा कार तेरा। नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग, सर मजा आ गया है, Ostrichthyes में आ जाते हैं। अब Ostrichthyes की अगर हम बात करें, इसमें हम बहुत सारी चीज़ बता चुके हैं, बहुत सारी चीज़ मैंने नहीं बताया आपको। ये मिराइन फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, स्ट्रीमलाइंड बॉडी होती है इसकी। स्ट्रीमलाइंड बॉडी का मतलब कि ये, अ, लेस रेसिस्टेंट होते हैं जब ये मूव स्विंग करते हैं, समझ में आई बात, वो, अ, निकलते जाते हैं फटाफट। नेक्स्ट माउथ टर्मिनल प्रेजेंट होगा, मतलब लास्ट में एंड में प्रेजेंट होगा, वेंट्रली नहीं एंड में टर्मिनल प्रेजेंट होगा। एंड फोर पेयर्स ऑफ गिल्स होंगे, four pairs of gills present होंगे। जैसे मैं, अ, बताने की कोशिश करूं कि ये एक फिश है, है ना, ये एक फिश है, सर क्या मछली बनाते हैं सर आप? यहां पर देखिए फोर पेयर्स, फोर इधर फोर उधर, है ना, फोर पेयर्स गिल्स प्रेजेंट होंगे, और वो गिल्स जो होगा वो कवर्ड होगा जिस स्ट्रक्चर से, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पर्क्यूलम। हम लोग जानते हैं अच्छे तरीके से, है ना, बोलते हैं स्पर्क्यूलम। नेक्स्ट वो लिख दिया मैंने, covered by speculum, important है। हार्ट टू चैम्बर्ड होगा, हार्ट टू चैम्बर्ड होगा, वही एक ऑरिकल और दूसरा वेंट्रिकल, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं पोइकिलोथर्मस होगा। पोइकिलोथर्मस का मतलब अभी अभी हमने पढ़ा, कोल्ड ब्लडेड होगा, C B cold blooded. Next unisexual, sex की बात करें तो सेक्स इसमें भी सेपरेट होगा और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा। What is the difference? इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन था, इसमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, ठीक है। और डेवलपमेंट कैसा होगा? डायरेक्ट होगा, डायरेक्ट डेवलपमेंट होगा। नेक्स्ट ये आपका विविपेरस था और ये कैसा होगा? ओविपेरस, इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसका एग्जाम्पल इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है जो मैं नहीं बता सकता। अब आ जाइए एग्जाम्पल याद करने। फिर एक ट्रिक, एक ट्रिक तो था चंदा कार तेरा है, किसका? Chondrichtyes के केस में। दूसरे केस में आते हैं, ओए बेटा, ओए बेटा कल का एक्सक्यूज ही ले आओ। क्या बोला मैंने? जैसे एक बच्चा आया था मेरे क्लास में, कल मैंने बोला कॉपी दिखा, सर वो क्या है ना कॉपी ना मेरे भाई के बैग में था और मेरा भाई ऑफिस चला गया, तो ये एक एक्सक्यूज दिया उसने। फिर आज पहले बच्चा बेटा कॉपी दिखाओ, तो बोल रहा क्या, कुछ बोल ही नहीं रहा। तो मैंने बोला बेटा कल का ही एक्सक्यूज ले आओ, कल का ही एक्सक्यूज लाओ। तो वही चीज़ है, देखिए, ओए बेटा कल का एक्सक्यूज ही लाओ, कल ही का एक्सक्यूज लाओ, मतलब ओए मतलब Ostrichthyes, मतलब Ostrichthyes के हम सारे एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं, Ostrichthyes के एग्जाम्पल हम पढ़ रहे हैं। इसमें बेटा है ना, बेटा कल, ये चीज याद रखिएगा, के ए एल नहीं, नहीं पढ़ेंगे हम इसको, सी एल कल, कल फॉर कलेरिया, बेटा तो बेटा ही है, कल फॉर कलेरिया। और सी ए जो कैल्शियम नहीं पढ़ेंगे आप इसको, क्या कैटला, सी ए बोले तो कैटला। और स्क्यूज है ना, स्क्यूज के ई से देखा जाए तो वो क्या है, एक्सोसीटस, क्या एक्सोसीटस। और ही, ही फॉर एच से क्या हो जाएगा, हिप्पोकैम्पस, क्या हो जाएगा, हिप्पोकैम्पस। और लाओ, लाओ से क्या हो जाएगा, लेबियो, है ना। सबके जो कॉमन नेम है वहां पे दिए हुए हैं, वहां पे जैसे रेहू, कटला, ये सब आपके सबके वहां पर दिए हुए हैं एनसीईआरटी में, थोड़ा सा नाम वहां से भी देख लेंगे, है ना, इसको ब्रैकेट में नेमिंग सबके मेंशन है, इंपॉर्टेंट है, हमें ये याद रखने हैं, जो कि ट्रिक के थ्रू याद रखने हैं। तो क्या क्या ट्रिक पढ़ा हमने, चंदा कार तेरा है, स्कॉर्पियो कार तेरा है, है ना। चंदा का सी ले लीजिए, स्कॉर्पियो का एस और पी ले लीजिए, और आ, कार का सी ले लीजिए और टी तेरह का टी ले लीजिए, स्कॉर्पियो कार तेरह। ओए बेटा कल का एक्सक्यूज ही लाओ, है ना। नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग टेट्रापोडा में। टेट्रापोडा में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे? Amphibia पढ़ेंगे, Reptilia पढ़ेंगे, Aves पढ़ेंगे और Mammalia पढ़ेंगे, है ना। तो हम यहाँ पे अभी दो पढ़ते हैं, फिर हम नेक्स्ट दो पढ़ेंगे, ठीक है। Amphibia की अगर मैं बात करूं, Amphibia की बात करूं, Amphibia कहते ही ऐसे ऑर्गेनिज्म को हैं जो दोनों जगह एग्जिस्ट करते हों, कभी पानी पर, कभी लैंड पर, कभी पानी पर, कभी लैंड पर। यहाँ का मज़ा वहाँ ले रहे, वहाँ का मज़ा वहाँ ले रहे, वहाँ का मज़ा यहाँ ले रहे, है ना। तो Amphibia उसको कहते हैं। तो can live in aquatic as well as terrestrial. मेंढक को देखा है आपने? मेंढक कभी तड़प के पानी में, कभी छड़प के ऊंचा पर, कभी छड़प के पानी में, कभी छड़प के ऊंचा पर होता है ना मेंढक। तो मेंढक को आप देखिए, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आ जाइए, बॉडी जो होता है can divisible into three parts, head and trunk and paired limbs. Clear. Next skin जो होता है इसका मॉइस्ट होता है, नो स्केल्स, इसके ऊपर कोई भी हार्ड सबस्टांसेस प्रेजेंट नहीं होता, कोई स्केल नहीं। नेक्स्ट बेटा tympanum a structure which is represents the ear. Ear को रिप्रेजेंट करने वाला कौन स्ट्रक्चर इसके पास होता है? Tympanum. Eye have eyelids, eye have eyelids important है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग, एक स्ट्रक्चर इसमें प्रेजेंट होता है, एक ओपनिंग जिसको हम लोग बोलते हैं क्लोका। क्या बोलते हैं? क्लोका। पांच स्टार करो या दस स्टार करो या बीस स्टार करो, जितना स्टार करोगे उतना इंपॉर्टेंट है, समझ लो। क्लोका जो है ये एक ऐसा ओपनिंग है जो तीन फंक्शन को कंप्लीट करता है। एक तो एलिमेंट्री कैनाल का ओपनिंग है ये, दूसरा यूरिनर, यूरिनरी ब्लैडर का यानी कि यूरिन, यूरिनरी का ओपनिंग है, और तीसरा रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट का भी ये ओपनिंग है क्लोका। तो cloaca a common chamber for alimentary canal and urinary and reproductive tract. समझ में आई बात? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लीजिए और स्टार। नेक्स्ट बच्चे रिस्पिरेशन की बात करें तो जाहिर सी बात है गिल्स और लंग्स और स्किन के थ्रू होगा, है ना, स्किन के, क्योंकि मॉइस्ट स्किन होता है, यहां से भी ये रिस्पिरेशन करते हैं। नेक्स्ट हार्ट की बात करें तो थ्री चैम्बर्ड होगा। कैसे होंगे? थ्री चैम्बर्ड होंगे। पोइकिलोथर्मस होगा मतलब कोल्ड ब्लडेड होंगे। नेक्स्ट ओविपेरस होंगे मतलब अंडे देने वाले होंगे। इंटरनल डेवलप, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा। कैसा होगा? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब इसमें लार्वल स्टेज आएगा। न, इसका जो एग्जाम्पल है बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस सर से आप बायोलॉजी पढ़ रहे हो उसी के नाम पे थोड़ा सा मैंने एग्जाम्पल बनाया है। आइए अपने नाम पर मैंने देखिए कैसा एग्जाम्पल बनाया। मैंने बोला देखो शाय वर्ड का मतलब समझते हो? शाय, शाय मतलब अरे यार बहुत शाय है ये, है ना, बहुत शाय है। तो आइए मैं बोलता हूँ, मैं मोहम्मद अबुल्लैस आलम, अब आलम को हटा दीजिए, अब मुझे आप कहिए मोहम्मद अबुल्लैस राना, मोहम्मद को हटा दीजिए, अब कहिए अबुल्लैस राना। तो मैं बोलूं अबुल्लैस राना शाय, मतलब अबुल्लैस राना जो है वो कैसा है, शाय है। राना तो एक लक़ब है, जैसे मनोवर राना, फला राना, है ना। तो नेक्स्ट आइए अबुल्लैस राना शाय। शाय में याद रखिएगा तीनों हमने कैपिटल दिया है, मतलब तीनों कैपिटल लेटर से एग्जाम्पल रिप्रेजेंट करूंगा, ठीक है। यहां पर देखिए अबुल्लैस राना शाय, अबुल्लैस का अब ए जो है उससे क्या हो जाएगा, Amphibia. मतलब हम अब जितने एग्जाम्पल पढ़ेंगे वो किसके पढ़ेंगे, Amphibia के पढ़ेंगे, समझ रहे हो। और बी, अबुल्लैस के बी से कैपिटल लिखा हुआ क्या है, बिफो, क्या है, बिफो। और राना के आर से क्या है, राना, मतलब मेंढक वाला केस। और एस जो है ये शाय के एस से क्या हो जाएगा, सलामेंड्रा, और एच से क्या हो जाएगा, हाइला, और आई से क्या हो जाएगा, इस्थियोफिस। समझ में आए बात, कितना अच्छा एग्जाम्पल है अबुल्लैस राना शाय। क्या क्या तीन एग्जाम्पल हमने पढ़ा अभी अभी, चंदा, स्कॉर्पियो कार, तेरा। हाँ देखो एग्जाम्पल भी तभी ट्रिक से याद रहेंगे जब आपको अपने एग्जाम्पल रटे हों, ताकि आपको थोड़ा सा इंडिकेट तो करना आए। स्कॉर्पियो के पी से क्या था, पता नहीं सर क्या था, प-, पता नहीं सर था कुछ तो था, पी से तो कुछ था यार, वो ट्रिक तो याद है लेकिन ट्रिक जिस मकसद से याद किया था वो तो याद ही नहीं है। तो इसीलिए पी से क्या था, प्रिस्टिस था, तो पता होना चाहिए, है ना। तेरा टी से क्या था, तो ये ट्रैगन हमें पता नहीं था, तो ये कैसा ट्रिक हुआ फिर, याद होने चाहिए। तो अबुल्लैस राना शाय, तो अब अबुल्लैस के ए बी से क्या था, तो आप पता चला क्या बोल रहे हैं, पता है, अबुल्लैस तो सर थे, तो इसीलिए वो नहीं, ए से Amphibia और बी से बीफो, ये याद रखना जरूरी है, ट्रिक याद करना जरूरी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम Reptilia पर। किस पर, Reptilia पर आ जाते हैं। Reptilia जानते हैं जो ऐसे रेंग कर चलते हो, पेट के बल चलते हो, है ना, उसे हम बोलते हैं। तो वही चीज है, क्रीपिंग एंड क्रॉल, यानी रेंगते हो, टू लोकोमोट, यानी लोकोमोशन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट, मोस्टली जो होते हैं वो टेरेस्ट्रियल ही होते हैं, अक्वाटिक बहुत कम होते हैं। मैंने, मैंने मोस्टली वर्ड यूज किया, मैंने ये नहीं बोला कि always this category classes are terrestrial, always. मैंने ऐसा बोला मोस्टली टेरेस्ट्रियल, मतलब कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे जो अक्वाटिक में होंगे। नेक्स्ट, बॉडी ड्राई होते हैं इसके, मतलब सूखे सूखे बॉडी होते हैं, और कॉर्निफाइड स्किन्स होते हैं। कॉर्निफाइड स्किन्स का मतलब उसके पास एक अलग से लेयर प्रेजेंट होता है। एंड एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स। स्क्यूट्स का मतलब ये होता है कि बॉनी प्लेट्स, बोनी प्लेट्स है ना, बोनी प्लेट्स जो टाइट प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है उसे हम बोनी प्लेट्स बोल रहे हैं। टिम्पेनम जो है रिप्रेजेंट्स एयर, एयर को रिप्रेजेंट करता है। Limbs when present are two pairs, जब भी लिम्स प्रेजेंट होगा वो टू पेयर में होगा। नेक्स्ट स्नैक्स की बात करें, snakes and lizards shed scales as skin cast. कैसे? आप गांव देहात में आपका अगर घर होगा तो मोस्टली आपने देखा होगा कि, अ, जो स्नैक्स होते हैं, तो जो स्नैक्स की जगह होती है वहां पर कभी-कभी वाइट टाइप की उसकी लेयर छूट जाती है ऊपर की, देखा आपने, जिसको हम लोग केचली बोलते हैं अपनी मिथिली में, बिहारी जुबान में, कि उसकी कवर जो होती है ऊपर की, तो वो छूट जाती है कभी-कभी, तो आदमी उसको कहता है ये देखो सांप के ऊपर का कवर, बोलता है ना, तो वो क्या है, वही तो है आपका क्या, शेड स्केल, जो कि लिजर्ड और स्नैक में पाया जाता है। हार्ट जो होते हैं थ्री चैम्बर्ड होते हैं। Reptilia में हार्ट कितने होंगे, हार्ट सबके three chamber, three chamber heart है, बट फोर चैम्बर्ड हार्ट पाए जाते हैं क्रोकोडाइल में। Crocodile is a Reptilia, but ये एक्सेप्शन है, आप याद रखेंगे कि क्रोकोडाइल का हार्ट जो है वो फोर चैम्बर्ड होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है, ये वाला क्वेश्चन आपका आ चुका है। समझ में आई बात कि हार्ट थ्री चैम्बर्ड होते हैं किसमें, Reptilia के केस में, लेकिन फोर चैम्बर्ड क्रोकोडाइल में होता है। क्रोकोडाइल ये Reptilia है लेकिन फोर चैम्बर्ड हार्ट है, एक्सेप्शनली है, याद कीजिएगा। नेक्स्ट सेक्स यूनिसेक्सुअल होगा, मतलब sex are not, sorry sex are separated, ठीक है, मतलब सेपरेटेड है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा और ये ओविपेरस होंगे, मतलब अंडे देंगे और डायरेक्ट डेवलपमेंट होगा, they do not have larval stage, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा मैं बोलूँ तो टफ इसी का एग्जाम्पल है, लेकिन कोई टफ एग्जाम्पल नहीं है। इसका एग्जाम्पल है राहिल, राहिल अलीगढ़ चल चार का टेस्ट करो। राहिल, मैंने बोला, मेरा छोटा सा क्लास अलीगढ़ में है, वहाँ पे बच्चे हैं कुछ, है ना, तो मैंने अपने दोस्त को बोला राहिल साथ चल मेरे, और वहाँ पे चार बच्चे का टेस्ट लेना है आपको। तो मैंने उसको थोड़ा सा अलग ही जुबान में बोला ट्रिक बनाने के लिए, राहिल अलीगढ़ चल, राहिल अलीगढ़ चल चार का टेस्ट करो, चार का टेस्ट करो, देखें क्या लेवल है उसका, है ना। नेक्स्ट, भांग ना वाइन, ना भांग चाहिए ना वाइन चाहिए, ठीक है। राहिल अलीगढ़ चल चार का टेस्ट करो, ना भांग, भांग ना वाइन। अब देखो कैसे, राहिल के आर से हम क्या बोल देंगे, Reptilia.
क्लियर है? राहिल के आर से क्या हो जाएगा? Reptilia. Reptilia के एग्जाम्पल अब हम पढ़ रहे हैं। तो अब देखिए अलीगढ़, अलीगढ़ से क्या हम ले रहे हैं? एलिगेटर। क्या ले रहे हैं? एलिगेटर। और चल, चल से हम क्या ले रहे हैं? चिलोन। क्या ले रहे हैं? चिलोन। नेक्स्ट चार, मतलब मैं फोर ना लिख करके मैं सी एच ए आर लिख रहा हूं in the form of WhatsApp, जैसे हम व्हाट्सएप में हम लोग लिखते हैं। चार मतलब चमेलियन, क्या है? चमेलियन। और का, का मतलब कैलोट्स, क्या है? कैलोट्स। टेस्ट, टेस्ट मतलब टेस्ट्यूडा, क्या है? टेस्ट्यूडा। और करो, करो का मतलब क्रोकोडाइल्स, ठीक है। यहां पर एक एग्जाम्पल कंप्लीट होता है, फुल स्टॉप। राहिल अलीगढ़ चल चार का टेस्ट करो, समझ में आए बात। नेक्स्ट भांग ना वाइन, भांग, भांग खा, भांग क्या करते हैं लोग, खाते हैं कि पीते हैं पता नहीं मुझे। भांग लेते हैं ना लोग, भांग जानते हो ना, अरे भांग पी रहा, क्या कर रहा, खा रहा। तो भांग ना वाइन, वाइन तो वही जो शायद पीते हैं, दारू वारू होती है कोई, मैंने पीके मूवी में देखा था, वाइन चाहिए, हैं आमिर खान बोलते हैं। तो भांग ना वाइन, भांग से क्या हो जाएगा? बंगारस। और ना, ना फॉर नाजा नाजा, और वाइन फॉर वाइपर। ये तीनों जो है ना, ये भांग ना वाइन, ये तीनों पॉइजनस स्नेक हैं। क्या है ये तीनों के तीनों? पॉइजनस स्नेक, पॉइजनस स्नेक, ठीक है। लिख लीजिएगा खोखचे में अगर आपको ना दिख रहा हो सही से तो ये तीनों के बारे में लिख लीजिएगा। भंगारस, नाजा नाजा, नाजा नाजा तो हम लोग पढ़े हैं ना, इंडियन कोबरा, और वाइन वाइपर ये भी सांप होता है, पता नहीं, नहीं देखा मैंने कभी, ठीक है। तो ये चीजें हमने आज यहाँ पे देख ली। बेटा कितने हमने ट्रिक देखे। चंदा स्कॉर्पियो कार तेरा है, पहला ट्रिक, चंदा स्कॉर्पियो कार तेरा है। उसके बाद नेक्स्ट, ओए बेटा कल का एक्सक्यूज ही लाओ, हो गया। तीसरा ट्रिक, अबुल्लैस राना शाय। चौथा ट्रिक किसके लिए? Reptilia के लिए। वो तो खैर ट्रिक में ही उसका नाम आ जा रहा है, पहला नाम समझ लो उसका क्लास है, पहला नाम क्या है? राहिल अलीगढ़ चल चार का टेस्ट करो। समझ में आई बात? भांग ना वाइन, ये ट्रिक हो गया। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं। मैंने बहुत शॉर्ट में ट्रिक बनाने की कोशिश की है, बहुत अच्छा। हाँ, ट्रिक तभी काम आएगा जब ये आप ऐसे याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा बचा क्या? Aves एंड Mammalia, ठीक है। तो फिर उसके बाद हम इसको थोड़ा मिटाते हैं, हम पढ़ेंगे क्या? Aves एंड Mammalia. छोटा है, थोड़ा में ही हो जाएगा, देर का मिटा देते हैं।
अब आइए हम देखते हैं क्या, फिर, अ, हमने टेट्रापोडा में हमें चार पढ़ने हैं ना, टेट्रापोडा में क्या क्या, Amphibia और उसके बाद Reptilia और Aves और Mammalia. तो आइए हमने Amphibia और Reptilia तो पढ़ लिया, अब हम क्या पढ़ लेते हैं, Aves। Aves के बारे में पढ़ते हैं। Aves के बारे में जानते हैं क्या है भाई, presence of feathers except flightless birds. जो फ्लाइटलेस बर्ड है, फ्ला-, फ्लाइटलेस यानी जो, जो उड़ नहीं सकते है ना, उसके अलावा जैसे ऑस्ट्रिच की बात करें, एग्जाम्पल के तौर पर कौन आ जाएगा, ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच क्या, उसका हाई वेट होने की वजह से वो उड़ नहीं पाता, ठीक है। तो वही चीज है, प्रेजेंस ऑफ फेदर्स है ना, एक, अ, बेहतरीन कैरेक्टरिस्टिक्स है किसका, Aves का, है ना। Flightless birds and a beak, यानी जो, अ, चोंच निकला हुआ होता है, है ना, मॉडिफाइड जॉ विदाउट टीथ, ठीक है, उसमें टीथ नहीं होते। Four limbs are modified into wings, जिसके थ्रू उड़ रहे होते हैं। Four limbs are modified into wings and hind limbs have scales and modified for walk, जो लेग है ना, एंड स्विमिंग और क्लैपिंग, ठीक है, स्विमिंग में भी ऐसे ऐसे है ना, मुर्गा मुर्गी ऐसे ऐसे करते रहते हैं, ठीक है। Next, skin is dry, has no glands on skin. Skin सूखे होते हैं, उसके ऊपर कोई ग्लैंड्स नहीं होता, except oil glands at the base of tail. उसके टेल पर क्या ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट होता, बस उसके पूरे स्किन में कहीं भी कोई ग्लैंड प्रेजेंट नहीं है। एंडोस्केलेटन जो होता है बॉनी, बॉनी होता है विद एयर कैविटी, जो उसका, अ, बॉनी, उसके अंदर कैविटी प्रेजेंट होता है, जो बॉन्ड्स के अंदर कैविटी होती है, उसको हम एक टर्म देते हैं, उसको बोलते हैं न्यूमेटिक। क्या बोलते हैं, न्यूमेटिक। न्यूमेटिक क्या है कि air bladder present in bone, bony cavity. तो एंडोस्केलेटन यानी bony, uh, bony with air cavity, उसको न्यूमेटिक हम लोग बोलते हैं। And hollow bones to assist in flight, bond में जो कैविटी होती है होलो बॉन्ड, वो थोड़ा उड़ने में क्या करते हैं, मदद करते हैं, ठीक है। क्या क्या हमने देख लिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फेदर जो है, सॉरी एक्सेप्ट फ्लाइटलेस बर्ड्स हो जाएगा ये। और दूसरा हमने क्या देख लिया कि विदाउट टीथ होते हैं ये फ्लैटलेस, ये भी देख लिया एग्जाम्पल। ये ऑस्ट्रिच क्या है बोलिए जरा, ये फ्लैटलेस बर्ड है। फोर लिम्स जो है इनटू विंग्स, और हिंड लिम्स जो है वो क्या होता है फॉर वॉकिंग के लिए, स्विमिंग और क्लाइंबिंग में। स्किन जो होता है बेटा कोई ग्लैंड नहीं होता है, but oil glands are present at the base of tail, important. Endoskeleton in bony cavity, उसे हम न्यूमेटिक बोलते हैं। Next, crop and gizzard, additional chamber digestive tract. अगर मैं यहाँ पे एक डायग्राम ड्रॉ करने की कोशिश करूँ, कहाँ पे, कहाँ पे जगह कहाँ है, नहीं है जगह, मैं नहीं करूँगा, जाओ इधर आओ, इधर मैं कर देता हूँ, है ना। अगर मैं एक डायग्राम ड्रॉ करने की कोशिश करूँ, ये लो मैंने एक क्या बना दिया, मान लो मैंने कुछ बना दिया, मान लो मैंने पेंगुइन बना दिया, पेंगुइन बना दिया। तो उस केस में जो स्ट्रक्चर मैंने बनाया है ये है क्रॉप, इधर नहीं लिखो गलत हो जाएगा, ये क्या है, क्रॉप, ठीक है। और ये जो है ये, ये वाला पार्ट, इसे ही हम बोल रहे हैं क्या, गिजार्ड, ठीक है। तो क्रॉप और गिजार्ड जो है वो क्या काम करते हैं भाई, डाइजेशन में हेल्प करते हैं, additional chamber in digestive tract, ठीक है। क्रॉप एंड गिजार्ड, ये एक एडिशनल चैम्बर है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में। Air sacs are connected to the lungs and to supplement respirations. Air sacs जाहिर सी बात है, एंड वार्म ब्लडेड होते हैं। कैसे होते हैं वार्म ब्लडेड, मतलब होमोथर्मस, पोइकिलोथर्मस बोले तो cold blooded. Heart four chambered होगा, इंपॉर्टेंट है। अब हार्ट हम फोर चैम्बर्ड पढ़ना शुरू कर दिए हैं। ओविपेरस होंगे, अंडे देंगे और डायरेक्ट डेवलप होंगे, there is no larval stage. समझ में आई बात। नेक्स्ट एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर एक ट्रिक देखिए आप एग्जाम्पल का, वो क्या है, ये थोड़ा सा मतलब क्या बोलते हैं उसको, बेअदब वाली बात में मैं बोल रहा हूँ। जैसे एक फ्रेंड सर्किल में कोई पैर पे पैर रखे हुआ है, बोलते हैं अबे पैर सीधा करना, नहीं बोलते हैं फ्रेंड सर्किल, तो वही चीज़ है, अबे सुन, ओए ओए अबे सुन, अबे सुन, अपने पाँव को सीधा करो ना। ये हो गया कोरोना। क्या हो गया, कोरोना। तो डजेंट मैटर, कोरोना मैंने इसलिए लिखा कि कोरवस है ये, तो इसलिए कोरोना लिख दिया, ठीक है। कोरोना बंगाली बोलते हैं ऐसा कोरोना, ऐसा कोरोना, समझ में आई बात। तो अबे सुन, अपने पाँव को सीधा कोरोना। अब सुनो इंपॉर्टेंट, अब ए का ए से क्या हो जाएगा, Aves, मतलब हम जितने भी एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं सब Aves के बारे में पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट सुन, सुनो ना, इससे स्ट्रूथियो क्या हो जाएगा, एस के क्या हो जाएगा, स्ट्रूथियो, और ए से क्या हो जाएगा, अपने पाँव वाला ए, ए से हो जाएगा एप्टेनोडाइट्स, इंपॉर्टेंट एप्टेनोडाइट्स, याद रखिएगा नाम थोड़ा टफ है। और एन, एन ई जो दिया अपने का, ये एन से क्या हो जाएगा, न्यूफ्रॉन, क्या हो जाएगा, न्यूफ्रॉन, नेफ्रॉन मत पढ़ना किडनी वाला, न्यूफ्रॉन, ठीक है। और पाँव, पाँव के पी से क्या हो जाएगा, पावो, पावो तो जानते हो सब चीज। एंड सी ओ के सी से क्या हो जाएगा, बोलो जरा, कोलंबा। और एस आई सीधा, सीधा से क्या हो जाएगा? सिटाकुला, पी मत पढ़ना, सिटाकुला, ठीक है। और कोरोना के सी से क्या हो जाएगा? कॉर्वस। समझ में आई बात? तो ऐसे आप याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं Mammalia में। Mammalia में हम लोग बहुत सारी चीजें जानते हैं, इसमें कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक्सप्लेन थोड़ा सा करूँ, ज़्यादा नहीं, कि भाई मैमरी ग्लैंड होता है, मैमरी ग्लैंड से मिल्क प्रोवाइड होता है, नॉरिश प्रोवाइड होता है बच्चे को। Next have two pairs of limb होते हैं हमारे पास, और हर पेयर फंक्शन के लिए होता है। मैं ये हाथ से मारकर उठा के लिख रहा हूँ, पैर से चल रहा हूँ, मूव कर रहा हूँ, एक पार्टिकुलर फंक्शन के लिए होता है। तो have two pairs of limbs and adapted to perform special work. Next skin has hairs, हमारे स्किन में क्या है? हेयर्स प्रेजेंट हैं, you can see here, है ना, हेयर्स हैं। नेक्स्ट एक्सटर्नल एयर्स और पिन्ना एयर्स, यानी एयर हमारा दिख रहा है बाहर की तरफ है, है ना, बाहर की तरफ दिख रहा है। और उसके बाद इसमें ये जो ये वाला पार्ट है ये क्या है? पिन्ना। तो एक्सटर्नल एयर और pinna, pinna ear present. And different types of teeth in jaw, क्या? Different types of teeth in jaw, जैसे incisor, canine, premolar, molar, third molar, second molar सब है ना। नेक्स्ट आ जाते हैं, होम्योथर्मस होता है, मतलब वार्म ब्लडेड है, वार्म ब्लडेड है। नेक्स्ट हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, हम जानते हैं। लंग्स होता है रेस्पिरेशन के लिए हमारे पास, है ना, मैमेलियन में सबके पास बड़ा बड़ा लंग्स होता है। यूनिसेक्सुअल मतलब सेक्स क्या है, सेपरेटेड है, और इंटरनल फर्टिलाइजेशन, और विविपेरस होते हैं, ये बच्चे देते हैं, ठीक है, अंडे नहीं, और डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, there is no larval stage. और एग्जाम्पल है क्या, रैटस, कैनिस, एलिफेस, अक्वस, और क्या है, ओवीपेरस मैमल्स इन ऑर्निथोरिंकस, ठीक है। तो यहाँ तो हमने बहुत कम एग्जाम्पल बताया है, आपके इंसेट में बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, इसके उतने इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल नहीं है, इसलिए कि मैमल्स को हम लोग नॉर्मली पहचानते हैं, इसके फीचर्स कैरेक्टरिस्टिक्स से पता चलता है कि हम नॉर्मली मैमल्स को पहचानते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ नाम्स आपके एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, वो, वो नेम्स को आप याद कर लेंगे, ठीक है, बेहतर रहेगा। तो चलिए हम थोड़ा सा एनसीईआरटी में आते हैं। आइए ज़रा एनसीईआरटी में, एनसीईआरटी खोलिए और लास्ट में जो चार्ट है उसमें थोड़ा सा आते हैं हम। आ गए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ salient feature of different phyla in the animal kingdom. अब यहाँ पे देखिए आप कि फाइलम है इधर आपके टोटल दिए हुए हैं Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata दिए हुए हैं जो आप ट्रिक से याद किए हैं। इधर सारे के सारे फीचर्स दिए हुए हैं, level of organisation, symmetry, coelom, segmentation, digestive system है ना, सर्कुलेटरी सिस्टम, ये सब कैसे कैसे होंगे। तो भाई देखिए, जैसे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की हम बात करें तो पोरीफेरा में सेलुलर है, बाकी चाचा वाले में टिश्यू है, उसके बाद सब में चले जाओ organ system, organ organ present है, है कि नहीं। सिमेट्री में आप देख लो वेरियस प्रेजेंट होता है पोरीफेरा, वेरियस के मतलब एसिमेट्री, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए रेडियल, रेडियल है दो में, फिर उसके बाद बायलेटरल है, फिर इकानोडर्माटा में रेडियल है। तो इस टाइप से आप इसको एक बार सबको याद करेंगे। सबको हम ब्रीफली एक एक करके डिस्कस कर चुके हैं, किसमें सर्कुलेटरी सिस्टम एब्सेंट होगा, किसमें प्रेजेंट होगा, किसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम एब्सेंट होगा, प्रेजेंट होगा। ये चार्ट आपका बहुत क्वेश्चन डायरेक्ट यूँ ही सॉल्व करवा देगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसलिए आप इस चार्ट को ना भूलें, इसको ध्यान में रखे रहेंगे, ठीक है। तो चलिए मेरे बच्चों, आज के लिए हम यहीं तक रखते हैं, है ना। फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में एक नए चैप्टर के साथ। Okay, bye.